तो बॉबी देओल की एंट्री का ये वाला गाना रणबीर कपूर से भी ज्यादा फेमस हो चुका है। नहीं सच में, पूरी मूवी के अंदर मूवी का मेन कैरेक्टर था रणबीर कपूर, पर वाहवाही कौन ले गया? बॉबी देओल। पर क्या आपको मालूम है कि बॉबी ने अपने जिंदगी में ऐसे ऐसे बुरे दिन देखे जिसको सुनकर आपको यकीन नहीं होगा कि इतने बुरे दिन देखने के बाद भी कोई एक्टर इतना अच्छा कमबैक कर सकता है।
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so
तो आज मैं आपको लीजेंडरी बॉबी की शुरुआत से लेकर यहाँ तक की स्टोरी बताऊंगा जो कि काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। तो नो डाउट बॉबी देओल चांदी की चम्मच लेकर पैदा हुए थे, क्योंकि उनके पिताजी धर्मेंद्र काफी बड़े एक्टर थे, इसलिए बॉबी को अपनी पहली मूवी 6 साल की उम्र में ही मिल गई थी 1977, जहां पर बॉबी ने अपने पापा के बचपन का रोल किया था और मूवी का नाम था धर्मवीर। अब ये तो रोल था बच्चे का, पर जैसे ही बॉबी बड़े हुए 21 साल की उम्र से ही बॉबी ने थिएटर वगैरह करना शुरू कर दिया था और धर्मेंद्र बस एक मौके की तलाश में थे कि जैसे ही उनको एक अच्छा डायरेक्टर मिलेगा वो अपने बेटे को लॉन्च कर देंगे। और वो टाइम आ गया सन 1990, जब बॉबी देओल को साइन किया गया था मूवी बादल के लिए और उनकी हीरोइन थी करिश्मा कपूर। पर कुछ टाइम बाद इस मूवी की एक्ट्रेस बदल दी गई जो कि थी ट्विंकल खन्ना। और आप यकीन नहीं मानोगे कि इस मूवी को रिलीज होने में 5 साल लग गए। जी हाँ, क्योंकि इस मूवी के जो डायरेक्टर थे वो बदल चुके थे। जिसने पहले मूवी बनाना स्टार्ट करी थी वो बीच में ही मूवी को छोड़कर चला गया था। फिर जब दूसरा डायरेक्टर आया तो उसने अपनी गणित लगाई और इसलिए इस मूवी को बनने में टोटल 5 साल वेस्ट हो गए। और यहाँ तक कि इस मूवी का नाम भी बदल दिया गया था जो कि पड़ गया था बरसात, जिसका आपने ये वाला गाना सुना होगा, तेरी अदाओं पे मरता हूँ, और एक और गाना हमको सिर्फ तुमसे प्यार है। और इस मूवी ने काफी अच्छी कमाई करी, मतलब हमारे बॉबी जी को एक अच्छी शुरुआत मिल चुकी थी। और बॉबी ने अपनी सक्सेस का श्रेय अपने पिताजी और अपने भाई को दिया। बॉबी ने बताया कि कैसे उनके भाई और पिताजी उनको कितना ज्यादा सपोर्ट करते हैं। उन्होंने अपना काम रोककर पहले बॉबी की मूवी कंप्लीट कराई
अब भैया जो हैं अभी खुद एक्टर होकर उन्होंने मेरे को इतना हेल्प किया, अपनी फिल्म रोक कर मेरी फिल्म पहली फिल्म बनाई, पापा को इतना टेंशन नहीं दिया, पापा ने इतने साल काम किया।
और पहली मूवी से बॉबी के अच्छे दिन आ चुके थे। और इसी साल बॉबी ने शादी भी कर ली थी तान्या नाम की लड़की से। और बॉबी तान्या से मिले थे मुंबई के एक रेस्टोरेंट में और जब इन दोनों ने शादी करी थी वो ईयर था 1996। अब इसके बाद बॉबी की अगली मूवी आई 1997 में, जिसका नाम था गुप्त। ये मूवी एक सस्पेंस थ्रिलर मूवी थी और ये मूवी काफी ज्यादा हिट रही। मतलब बॉबी की दोनों मूवी सुपर हिट रही और अब बॉबी हो चुके थे काफी ज्यादा फेमस। पर इस मूवी के बाद बॉबी की दो आने वाली मूवी फ्लॉप हो गई। पर 1998 में बॉबी ने एक और मूवी करी जिसका नाम था सोल्जर, जो कि हम सभी को मालूम सुपर हिट मूवी थी, जिसका आपने ये वाला गाना सुना होगा, सोल्जर सोल्जर मीठी बातें बोलकर दिल को चुरा ले गया। इस मूवी के अंदर सब कुछ परफेक्ट था, गाने भी बढ़िया थे, स्टोरी भी बढ़िया थी, बॉबी की एक्टिंग भी बढ़िया थी, मतलब लोगों को वो सब मिला था इस मूवी के अंदर जो लोगों को चाहिए था। और इसके बाद बॉबी की एक और मूवी आई दिल लगी, जिसमें बॉबी और सनी देओल एक साथ थे। ये मूवी बॉबी की पहली मूवी थी जहां पर सनी देओल भी उनके साथ काम कर रहे।
रॉकी, ये क्या कर रहा था तू? हाँ
भैया, भैया मैं वही कर रहा था जो आपने किया था।
मैंने?
हाँ, उस दिन स्विमिंग पूल में।
पर दिल लगी मूवी इतना ज़्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाई। और ऐसी ही बॉबी की आने वाली तीन और मूवी थी और इन मूवी ने भी इतना अच्छा परफॉर्म नहीं किया। पर अब इसके बाद बॉबी की आने वाली मूवी फ्लॉप पे फ्लॉप हो रही थी। यहाँ तक कि 2005 में बॉबी ने 5 फ्लॉप मूवी दी और ये सिलसिला रुक नहीं रहा था। बॉबी की मूवी फ्लॉप पे फ्लॉप हो ही जा रही थी। पर बॉबी इतने बड़े एक्टर के लड़के थे कि उनको आसानी से मूवी मिल जाती थी। और अब इसके बाद डायरेक्ट 2007 में बॉबी ने एक मूवी करी जिसका नाम था अपने, जिसमें बॉबी के साथ उनके पिताजी धर्मेंद्र और बॉबी के भाई सनी देओल थे। और ये मूवी ठीक ठाक चली, जिसका आपने ये वाला गाना सुना होगा, अपने तो अपने होते हैं।
आग लगा दी, आग लगा दी, आग लगा दी, आग लगा दी।
पर इस मूवी के बाद बॉबी ने अपनी लाइफ का एक काफ़ी बड़ा गलत डिसीजन ले लिया था। वो डिसीजन था जब we met movie को रिजेक्ट करने का। जो जब we met movie के डायरेक्टर थे वो चाहते थे कि इस मूवी के अंदर बॉबी हो, पर बॉबी ने इनको मना कर दिया था। और जब ये मूवी सुपर हिट हो गई तो बॉबी को रियलाइज हुआ कि बॉबी ने काफी बड़ी गलती कर दी और बॉबी की आने वाली मूवी फ्लॉप पर फ्लॉप हो जा रही थी। पर काफी फ्लॉप मूवी के बाद बॉबी को एक और मूवी मिली, यमला पगला दीवाना, जो कि रिलीज हुई थी 2011 में। ये मूवी काफी अच्छी हिट हुई थी, जिसमें पिता धर्मेंद्र, भाई सनी देओल और बॉबी देओल थे। ये मूवी एक कॉमेडी मूवी थी और इसका एक गाना भी काफी ज्यादा फेमस हुआ था, मैं जट्टे यमला पगला दीवाना और अप्पा इतनी सी बात न जाना के के के। पर इसके बाद फिर से बॉबी की वही फ्लॉप मूवी का सिलसिला शुरू हो गया और इसके बाद लगातार 4 साल बॉबी ने एक भी मूवी नहीं करी। और आप ये सोचिए, 4 साल ना काम करने की वजह से बॉबी के बच्चे भी ये कहने लगे थे कि आप काम पे क्यों नहीं जाते, आप तो घर पे ही रहते हो हमेशा। और बॉबी को ये बात काफी बुरी लग गई थी। जाहिर सी बात है कि इतनी बड़ी बात कोई कह दे तो इंसान को तो बुरा लग ही जाता।
It just changed my life. मैंने
मतलब रियलाइज़ किया कि काम मिलता नहीं, काम ढूंढना पड़ता जाकर, लोगों के ऑफिस जाकर।
और अब बॉबी डायरेक्टर के पास जाते थे उनको अप्रोच करने के लिए और वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि अगर आपके पास कोई मूवी है जिसमें मैं काम कर सकता हूँ तो प्लीज़ मेरे को ले लीजिए। और आखिरकार बॉबी को एक मूवी मिल गई जिसका नाम था पोस्टर बॉय, जो कि रिलीज हुई थी सन 2017 में। पर ये मूवी भी कुछ नहीं उखाड़ पाई और बॉबी फिर से निराश हो गए। 2018 में एक और मूवी उनकी आई जिसका नाम था यमला पगला दीवाना 2। ये मूवी भी फ्लॉप रही, बॉबी फिर से निराश। पर इसी साल बॉबी की एक और मूवी आने वाली थी जिसका नाम था रेस 3, जिसमें थे सभी के भाईजान सलमान खान। और सलमान खान के ही कहने पर बॉबी को इस मूवी के अंदर काम मिला था। और अब फिर से लोग बॉबी के बारे में बातचीत करने लगे।
He is someone who has believed in me and he caught me at the right time when I was getting more focused in life and I was looking after myself. And it's always, you can कभी भी काम मिल सकता है।
और बॉबी की एक और मूवी आई सन 2019 में जिसका नाम था हाउसफुल 4। इस मूवी ने काफी अच्छी कमाई करी थी और इस मूवी के अंदर काम करके बॉबी को अच्छा महसूस हुआ कि फाइनली उनकी एक मूवी थोड़ी अच्छी तरीके से हिट हुई। पर हाउसफुल 4 के बाद बॉबी की जो अगली मूवी आने वाली थी उस मूवी ने बॉबी का करियर पूरी तरीके से बदल दिया था। इस मूवी का नाम था क्लास ऑफ 83, जो कि आप में से किसी ना किसी ने देख रखी होगी। पर बॉबी की अगली मूवी जिसका नाम है आश्रम, वो मुझे लगता है कि आप में से 95% लोगों ने जरूर देखी होगी और जो 5% लोग हैं उनमें से मैं आता हूं, क्योंकि मैंने बॉबी की आश्रम अभी तक नहीं देखी। तो बॉबी के जितने भी फैंस ये वीडियो देख रहे हैं उनको दिल से सॉरी। और जो बॉबी की क्लास ऑफ 83 थी ना, उसके लिए बॉबी को बेस्ट OTT actor का गोल्ड अवार्ड मिला था। पर एक तरफ बॉबी के पॉजिटिव रोल के लिए उनको अवार्ड मिल रहे थे, पर वहीं बॉबी की वेब सीरीज आश्रम के नेगेटिव रोल के लिए बॉबी को वाहवाही मिल रही थी। और यही वो वेब सीरीज थी जिसके बाद बॉबी को लॉर्ड बॉबी की उपाधि मिली।
So it feels so nice. The audiences are giving us so much love.
और लॉर्ड बॉबी की अगली मूवी जो कि 2023 में रिलीज हुई थी जिसका नाम था एनिमल। और इस मूवी का क्रेज क्या है मार्केट में वो तो आप सभी को मालूम, लोग हर जगह एनिमल की बात कर रहे हैं, कुछ नेगेटिव कुछ पॉजिटिव, पर मूवी तो हिट हो गई ना। और जो भी लोग इस मूवी के प्रति अपना नेगेटिव थॉट रख रहे हैं वो रणबीर कपूर और इस मूवी के डायरेक्टर के बारे में बोल रहे हैं, ना कि लॉर्ड बॉबी के बारे में। लॉर्ड बॉबी का इस मूवी के अंदर ज्यादा बड़ा रोल नहीं था, पर जितना भी था कमाल का था। बॉबी के एंट्री सॉन्ग ने ही सोशल मीडिया में इतनी आग लगा दी है कि हर कोई बॉबी के एंट्री सॉन्ग में चिल कर रहा। और अब लॉर्ड बॉबी सब जगह छा चुके हैं क्योंकि लॉर्ड बॉबी के अच्छे दिन आ चुके हैं।
मतलब हमेशा मुझे प्यार मिलता था, लेकिन आज कुछ ज़्यादा बढ़ गया प्यार। हम तो ऐसा लगा सपना देख रहे हैं।
एक वीडियो मैंने देखी थी जहां पर लॉर्ड बॉबी इमोशनल हो गए थे उनके फैंस का प्यार और सपोर्ट देखकर। तो लॉर्ड बॉबी की कहानी से हमको यही सीखने को मिला कि अगर आपको मालूम है कि आप काबिल हैं तो काम करते रहिए। और अगर आपको ऐसी और वीडियो चाहिए जहां पर मैं किसी ना किसी बॉलीवुड एक्टर के बारे में आपको बताऊं विस्तार से, तो कमेंट करना मत भूलना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को और बस।